अच्छा जी, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे maitland's concept, ठीक है। हमारे पास Maitland concept क्या होता है और उसके fundamental components कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो Maitland concept basically mainly deals with the examination, assessment and treatment by passive movement, ठीक है। तो Maitland concept basically क्या है कि ये डील करता है किसके साथ, examination, assessment, treatment by the passive movements, ठीक है। पैसिव मूवमेंट्स को परफॉर्म करवा के हमने क्या करना होता है, पेशेंट को एग्जामिन करना होता है, ठीक है, उसको असेस करना होता है, ठीक है, कि उसके साथ क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, और हमने क्या करना होता है, उसको ट्रीट करना होता है, ठीक है। तो Maitland concept क्या है, mainly deals with examination, assessment, treatment by the passive movements, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास fundamental components, ठीक है। Maitland concept के fundamental components कौन-कौन से हैं, ठीक है, और कितने हैं। fundamental components में हमारे पास आ जाते हैं, सबसे पहले आ जाते हैं patient centred approach to dealing with the movement disorder, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आ जाता है brick wall approach, third number पे आ जाता है paradigm of identifying and maximising movement potential, ठीक है। और फोर्थ नंबर पे आ जाता है साइंस एंड आर्ट असेसमेंट, ठीक है। तो हमारे पास ये कितने हुए total fundamental components Maitland concept के, चार, ठीक है। कौन कौन से, patient centred approach, brick wall approach, paradigm of identifying and maximise the movement potential, and last पे क्या है, साइंस एंड आर्ट असेसमेंट, ठीक है। तो ये हमारे पास था Maitland concept और उसके fundamental components. नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वो डिस्कस करेंगे कि हमारे पास जो स्टेप बाय स्टेप हमने fundamental components डिस्कस किए हैं, ठीक है, उनके अंदर क्या-क्या डिस्कस किया गया है, ठीक है। तो वो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।